नमस्कार मित्रों, Elwin Classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम विवेक है। हम लोग आगामी परीक्षाओं को दृष्टिगत रखते हुए एक महत्वपूर्ण हाईलाइटेड टॉपिक को लिए हैं। यह हमारी जो कक्षाएं हैं, यह आगामी चाहे RO की परीक्षा हो, चाहे UP POLICE की परीक्षा हो, चाहे PCS प्री की परीक्षा हो, चाहे आने वाली जो भी परीक्षा है जिसमें सामान्य अध्ययन की राजव्यवस्था और भारतीय संविधान से प्रश्न पूछे जाते हैं, उनके लिए बहुत ही उपयोगी है। आइए आज हम बात करेंगे कि भारत हमारे आज़ादी के बाद जब से हमारा संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950, उसके बाद से अभी तक जितने संविधान संशोधन हुए हैं प्रमुख प्रमुख, आइए उन पर चर्चा कर लेते हैं। दो से तीन प्रश्न प्रत्येक परीक्षाओं में पूछे जाने की इससे संभावना रहती है, तो आइए बात करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है सभी संविधान संशोधन एक ही कक्षा में। संशोधनों को हम देखते चलते हैं बखूबी, उसमें क्या क्या चीजें निहितार्थ है, सारी चीजों को देखिए। आइए, प्रमुख संविधान संशोधन, प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम 1951, इसमें क्या क्या बातें हुई थी? तो चम, चंपकम दोराई राजन बनाम मद्रास राज्य में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अवैध घोषित पिछड़े वर्गों के आरक्षण को वैध करना, शिक्षण संस्थानों में पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण को वैधता प्रदान कर दी गई वह संपत्ति के अधिकार को सीमित कर भूमि सुधारों को न्यायिक समीक्षा से मुक्त करने के लिए नौवीं अनुसूची, सबसे पहला नौवीं अनुसूची जोड़ी गई। प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा हमारे संविधान में नौवीं अनुसूची को जोड़ा गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट, कब? 1951 में। दूसरे संविधान संशोधन, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम 1956 में हुआ था। इसमें क्या क्या बातें हुई? राज्यों का पुनर्गठन, चार श्रेणियों में बटे राज्यों के वर्गीकरण को समाप्त करते हुए उन्हें राज्यों व संघ राज्य क्षेत्रों में बांटा गया। बहुत ही पहले जो राज्यों की श्रेणी थी भारत में वह चार श्रेणियों में बटा हुआ था। हमारे सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के द्वारा उन राज्यों की श्रेणियों को हटाकर वर्तमान में जो राज्य की श्रेणियां हैं, राज्य और केंद्र शासित या संघ शासित प्रदेशों में उनको बांट दिया गया। प्रश्न यह पूछा जाएगा कि यह व्यवस्था कब से लागू की गई कि देश में राज्य, राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों में पूरे हमारे देश के राजनीतिक स्ट्रक्चर को बांट दिया गया। तो सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 के द्वारा, यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला संविधान संशोधन की बात कर लेते हैं। दसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1961 में हुआ था। इसके द्वारा दादर एवं नागर हवेली को भारत में शामिल किया गया। दसवां संविधान संशोधन 1961 के द्वारा दादरा एवं नागर हवेली को भारतीय क्षेत्र में शामिल किया गया। बारहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। बारहवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। गोवा, दमन एवं दीव को भारत में शामिल किया गया। अब भारत में शामिल करने की बातें हो, हो रही है। दसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा दादरा एवं नागर हवेली को, बारहवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा गोवा एवं दमन दीव को भारत में शामिल किया गया। संशोधन की तरफ रुख करते हैं अपना 24वां संविधान संशोधन अधिनियम 1971 में इसकी क्या प्रमुख विशेषताएं रही थी? राष्ट्रपति अनुच्छेद 368 के तहत पारित किए गए संविधान संशोधन विधेयक पर अनुमति देने के लिए बाध्य होगा। अब समझिए, इसी के बाद से हमारे जो संसद में और क्या कहलाता है न्यायपालिका और विधायिका के बीच में विवाद की स्थिति आपको आगे आगे देखने को मिलेगी। तो जो हमारा 24वां संविधान संशोधन अधिनियम 1971 में पारित किया गया था, उसमें यह बाध्य कर दिया गया कि राष्ट्रपति 368 के तहत पारित किए गए संविधान संशोधन विधेयक पर अनुमति देने के लिए बाध्य होगा। अनुमति देने के लिए बाध्य होगा अर्थात अपनी वीटो शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता है। अगला, उसके उसी वर्ष 25वां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ 1971 में। इसमें मूल अधिकारों के अनुच्छेद 14, 19 और 31 के उल्लंघन के आधार पर भी कानून को अवैध नहीं माना जाएगा अगर राज्य अनुच्छेद उनतालीस ख व उनतालीस ग में वर्णित नीति निदेशक तत्वों की प्राप्ति के लिए कानून बनाता है। ये रही बात। इकतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1973 में क्या किया गया, जो वर्तमान में हमारी लोकसभा की सीटें हैं उसको बनाया गया। लोकसभा सदस्यों की संख्या 5 से 25 से बढ़ाकर 545 कर दी गई। बहुत बार पूछा जाने वाला प्रश्न है कि लोकसभा के सदस्यों की संख्या कब 545 बढ़ाकर कर दी गई, तो इकतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1973 के द्वारा। तथा संघ राज्य क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व 25 से घटाकर 20 कर दिया गया। संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व को कम किया गया, जबकि लोकसभा की सीटों को बढ़ा दिया गया। किस संविधान संशोधन? इकतीसवां संविधान संशोधन कब पारित किया गया था? वर्ष 1973 में। आगे बात कर लेते हैं चौंतीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1974 की। इसमें बात हुई थी कि विभिन्न राज्यों द्वारा पारित भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक वैधता के परीक्षण से मुक्ति के लिए नौवीं अनुसूची में प्रवेश दे दिया गया। हमारी नौवीं अनुसूची को कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम संविधान संशोधन के द्वारा नौवीं अनुसूची को शामिल किया गया, जिसमें भूमि सुधार से जुड़े मामलों को रखा गया था। चौंतीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ चौहत्तर आते आते जो विभिन्न राज्य हैं उनके द्वारा जो पारित भूमि सुधार अधिनियम थे उनको संवैधानिक वैधता के परीक्षण से मुक्ति के लिए नौवीं अनुसूची में शामिल कर दिया गया, नौवीं सूची में उनको प्रवेश दे दिया गया है। आपको बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगी, जब आप पेपर देकर आएंगे तब इस कक्षाओं को याद करेंगे। देखिए, पैंतीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1974 में हुआ। इसमें क्या किया गया? सिक्किम को संयुक्त राज्य के रूप में भारत में शामिल कर दिया गया। और जो छत्तीसवां संविधान संशोधन हुआ 1975 में, ये हजारों बार परीक्षाओं में पूछा गया है, मोस्ट इंपार्टेंट है। किस वर्ष सिक्किम को भारत में पूर्ण राज्य के रूप में शामिल किया गया? या ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा दिया गया? तो छत्तीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1975 के द्वारा सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। आगे बात कर लेते हैं बयालीसवें संविधान संशोधन 1976।
ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसके द्वारा बहुत सारी चीजों को बदल, को बदला गया हमारे संविधान में, जिसे लघु संविधान की संज्ञा भी दी जाती है। किस संविधान संशोधन को लघु संविधान की संज्ञा दी जाती है? तो बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के द्वारा जो पारित किया गया था उसको लघु संविधान की संज्ञा दी जाती है। इसके माध्यम से प्रस्तावना में तीन महत्वपूर्ण शब्द समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया। साथ ही संविधान में एक नया अनुच्छेद इक्यावन अनंता स्थापित कर दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए। मौलिक कर्तव्य किस भाग में है? भाग चार ए की बात कर रहा है मौलिक कर्तव्य। अब आगे चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978, इसका महत्वपूर्ण यह है कि जो संपत्ति का अधिकार था, मूल अधिकार था, उसको मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर एक विधिक अधिकार के रूप में अनुच्छेद 300 क में उसको शामिल कर दिया गया। चौवालीसवां संविधान संशोधन बार बार पूछता है, 1978 में यह पारित किया गया था। इसके द्वारा अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का आधार बदल दिया गया। राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा का आधार क्या कर दिया गया? आंतरिक अशांति को हटा दिया गया और सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया, जिसके लिए मंत्रिमंडल की लिखित सलाह को अनिवार्य किया गया। इस 1978 के पहले जब आपातकाल की घोषणा हुई थी तो उस समय क्या था कि लिखित नहीं, मंत्रिमंडल मौखिक रूप से कहता है तो राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात की घोषणा कर देता है। उसी में क्या था कि आंतरिक अशांति, आंतरिक अशांति को हटा के जब सशस्त्र विद्रोह की बात की करेंगे तभी अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत हम आपात को लागू कर सकते हैं। ये हो गया। आपातकाल के दौरान अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत अनुच्छेद 19 का निलंबन सिर्फ तभी तक, अनुच्छेद 19 क्या है? वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, हमें बोलने की स्वतंत्रता है, हमें अपने विचारों को रखने की स्वतंत्रता है, प्रस्तुत करने की स्वतंत्रता है। जब आपात उद्घोषणा का आधार युद्ध या बाह्य आक्रमण हो, युद्ध या बाह्य आक्रमण की स्थिति में ही हम अनुच्छेद 19 को रोक सकते हैं। साथ ही अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के आधार पर अनुच्छेद 20 और 21 का निलंबन नहीं किया जा सकता है। अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के आधार पर अनुच्छेद 20 और 21, अनुच्छेद 20 जीवन जीने के अधिकार से संबंधित ये दोनों अनुच्छेद हैं। बात करिए थे कि चौवालीसवां जो संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा बहुत बार पूछा जाने वाला प्रश्न है कि संपत्ति के अधिकार को अनुच्छेद 31 के तहत मूल अधिकार को विलोपित कर एक नया अनुच्छेद 300 का जोड़कर सिर्फ कानूनी अधिकार, विधिक अधिकार बना दिया गया। बहुत बार पूछा जाता है। अगला बावनवां संविधान संशोधन 1985, इसके द्वारा क्या किया गया? संविधान में 10वीं अनुसूची शामिल कर दल बदल संबंधी प्रावधान किए गए। 1985 में दल बदल विरोधी प्रावधान शामिल किए गए, 10वीं अनुसूची को शामिल किया गया बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के द्वारा। बात कर लेते हैं इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1988, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण। इसके द्वारा क्या किया गया? मतदान देने की उम्र 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया राजीव गांधी के द्वारा। राजीव गांधी की सरकार थी, ये भी पूछा जाता है। तो इसके द्वारा साधारण चुनाव में मतदान की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। ये जितने अनुच्छेद हैं, जितने संविधान संशोधन है, उससे बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर मिलाने को आ जाएगा तो करीब आठ दस संविधान संशोधन को एक में समेट दिया जाएगा। अलग अलग भी प्रश्न पूछा जाता है तो पुलिस में तो समझिए कि पांच से छह प्रश्न इस टॉपिक से आने ही आने हैं। अगला पैंसठवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस का संशोधन कर अनुसूचित जाति तथा जनजाति आयोग का गठन कर दिया गया। आइए आगे बात कर लेते हैं। उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, जिसके द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाया गया। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली को बनाया गया उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा, एवं दिल्ली के लिए विधानसभा और मंत्रिपरिषद का उपबंध किया गया। एनसीआर रीजन में दिल्ली को शामिल किया गया और मंत्री दिल्ली के लिए विधानसभा और मंत्रिपरिषद का उपबंध किया गया हमारे उनहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे के द्वारा। अगला सत्तरवां संविधान संशोधन जब उन्नीस सौ बानवे में हुआ, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के सदस्यों को शामिल किया गया। यह भी बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव में दिल्ली व पुडुचेरी के विधानसभा सदस्यों को शामिल किया गया। तो हमारा कौन सा अनुच्छेद संविधान संशोधन है? सत्तरवां संविधान संशोधन कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ बानवे में। आगे बात कर लेते हैं तिहत्तरवां संविधान संशोधन, बहुत ही महत्वपूर्ण। इसके द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा और सुरक्षा प्रदान की गई। ग्यारहवीं अनुसूची को शामिल किया गया। पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया। उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था और ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में ही हुआ था। इसमें शहरी स्थानीय निकायों को संवैधानिक दर्जा और सुरक्षा दिया गया और बारहवीं अनुसूची को शामिल किया गया। दो अनुसूची को शामिल किया गया, पंचायती राज से जुड़ी हुई अनुसूची अनुसूची ग्यारह और नगरीय निकायों से जुड़ी हुई अनुसूची अनुसूची बारह को शामिल किया गया। अनुसूची ग्यारह को तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया और चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा ही अनुसूची बारह को शामिल किया गया हमारे संविधान में। आगे जो हमारा चौवालीस चौरासीवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार एक में हुआ, इसमें क्या किया गया है कि लोकसभा तथा विधानसभा सीटों की संख्या में वर्ष दो हज़ार छब्बीस तक कोई परिवर्तन न करने का प्रावधान किया गया है। लोकसभा की सीटों में कब परिवर्तन किया गया? 525 से बढ़ाकर 545 कब कर दिया गया? इकतीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। और चौवालीस जो चौरासीवां संविधान संशोधन हुआ 2001 में, उसके द्वारा यह कहा गया कि लोकसभा और विधानसभा की सीटों में कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा वर्ष 2026 तक। आगे बात कर लेते हैं छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 में किया गया। इसके द्वारा अनुच्छेद 45 में परिवर्तन व अनुच्छेद इक्यावन क में नया मूल कर्तव्य व 21 का जोड़कर 6 से 14 वर्ष की आयु तक के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान कर दिया गया। 6 से 14 वर्ष तक की आयु तक के बच्चों के लिए लगातार निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान छियासीवीं संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा किया गया। कर लेते हैं सत्तासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003, इसके द्वारा परिसीमन में जनसंख्या का आधार उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के स्थान पर 2001 कर दिया गया। नवासीवें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा अनुसूचित जनजाति के लिए पृथक राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई। इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003 के द्वारा केंद्र और राज्य में मंत्री परिषद की अधिकतम सदस्य संख्या क्रमशः लोकसभा और विधानसभा की सदस्य संख्या का 15% होगा। और इस 15% में कौन कौन शामिल होगा? पूरा मंत्री परिषद अगर केंद्र का है तो उसमें प्रधानमंत्री और अगर राज्य का है तो मुख्यमंत्री। यह भी पूछता है कि इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के द्वारा मंत्रिपरिषद की मतलब कुल सदस्य संख्या का 15% कर दिया गया। अगर वहां के विधानमंडल की संख्या कितनी है, 100 है, तो वहां 15 ही मंत्री बनेंगे, जिसमें 14 मंत्री और एक मुख्यमंत्री होंगे। संतानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2011 की इस संविधान संशोधन से निम्नलिखित बदलाव किए गए। कौन कौन से बदलाव कर दिए गए? सहकारी समिति के निर्माण के अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया गया, अनुच्छेद 19। सहकारी समिति के निर्माण को मौलिक अधिकार बना दिया गया, अनुच्छेद 19। सहकारी समिति को बढ़ावा देने के लिए एक नए नीति निदेशक सिद्धांत को जोड़ा गया, अनुच्छेद तिरालीस ख। सहकारी समितियां नाम से नया खंड नौ ख जोड़ा गया, अनुच्छेद दो सौ तैतालीस जेड एच से लेके जेड टी तक। अब बात कर लेते हैं अंठानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2012 का। इसमें कर्नाटक के राज्यपाल को हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र के विकास सुनिश्चित करने हेतु संविधान में अनुच्छेद 371 जे जोड़ा गया। आगे देखिए, राज्यों के संबंध में विशेष उपबंध से संबंधित अनुच्छेद 370 में बात किया गया है और अनुच्छेद 371 के कई उपखंड है उसमें बात कर दिया गया है। अगला सौवां संविधान संशोधन 2015 में हुआ। इसमें भारत और बांग्लादेश के मध्य भूमि का हस्तांतरण किया गया। भारत और बांग्लादेश के मध्य भूमि का हस्तांतरण सौवां संविधान संशोधन अधिनियम 2015 के द्वारा किया गया। एकवां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 में हुआ। इसके द्वारा जीएसटी वस्तु एवं सेवा कर अधिनियम के माध्यम से अनुच्छेद 248, 249, 250, 268, 270, 271, 286, 316 व 368 में व छवीं व सातवीं अनुसूची में संशोधन किया गया। 368 क्या है? संविधान संशोधन। तो इसमें भी संशोधन किया गया। किस अनुच्छेद के, किस संविधान संशोधन के द्वारा? 101वां संविधान संशोधन जो 2016 में हुआ था। आगे बात कर लेते हैं 102वां संविधान संशोधन अधिनियम जो 2018 में हुआ था। इसमें 123वें संविधान संशोधन विधेयक द्वारा राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान कर दिया जाता है। 102वें संविधान संशोधन अधिनियम जो 2018 में हुआ था, इसमें राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग को संवैधानिक दर्जा दे दिया गया। 103वां संविधान संशोधन अधिनियम 2019 में हुआ। इस अधिनियम द्वारा आर्थिक वंचना को पिछड़ेपन का आधार मानते हुए 10% आरक्षण की व्यवस्था की गई। EWS economic weaker section, EWS कब लागू किया गया? 10% आरक्षण की बात कर दी गई। 103वें संविधान संशोधन जो अभी लागू है, ईडब्ल्यूएस इकोनॉमिक वीकर सेक्शन। कर लेते हैं।
एक सौ चारवां संविधान संशोधन 2019 में ही हुआ था। 25 जनवरी 2020 को लागू इस अधिनियम के द्वारा लोकसभा और राज्य की विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण की अवधि को 70 वर्षों से बढ़ाकर 80 वर्षों यानी 10 वर्षों तक का विस्तार कर दिया गया है और आंग्ल भारतीय समुदायों के व्यक्तियों के लिए स्थानों के आरक्षण का प्रावधान निष्प्रभावी कर दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब जितने लोग चुने गए हैं वो तो समय काल के पहले नहीं हटाए जाएंगे, अपना टेन्योर पूरा करने के बाद ही हटाए जाएंगे। लेकिन जो राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन को मनोनीत करने की प्रथा थी उसको समाप्त कर दिया गया है हमारे 104वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। यह निश्चित ही प्रश्न पूछा जाएगा कि किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा राष्ट्रपति के द्वारा जो दो एंग्लो इंडियन को लोकसभा सदस्य के रूप में मनोनीत किए जाने का संवैधानिक प्रावधान था उसको संशोधित कर दिया गया, तो 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा। इसके बाद क्या किया गया, 17वीं लोकसभा और, और 25 जनवरी 2020 से पूर्व गठित विधानसभाओं के विघटन तक आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्य हुए, मतलब जब चुने गए हैं तब तक कोई बात नहीं है। 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 में हुआ था। इसमें लोकसभा और राज्यसभा ने क्रमशः 10 अगस्त और 11 अगस्त 2021 को एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक 2021 पारित किया। यह विधेयक राष्ट्रपति की अनुमति के पश्चात 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 बन गया, जिसका उद्देश्य 5 मई 2021 को सर्वोच्च न्यायालय के मराठा आरक्षण पर दिए गए निर्णय के प्रभाव को समाप्त करके राज्य की अपनी ओबीसी सूची बनाने की शक्ति को बहाल करना था। आज की कक्षा में हमने आजादी, आजादी के बाद नहीं, संविधान लागू होने के बाद से प्रथम संविधान संशोधन 1951 से लेकर 105वां संविधान संशोधन 2021 तक के सभी महत्वपूर्ण संविधान संशोधनों के बारे में पढ़ा। आपको हमारी कक्षा कैसी लगी? यकीन मानिए इस कक्षा से आपको 2 से 3 प्रश्न निश्चित ही पूछे जाते हैं और आपको सुविधा रहेगी अगर इस कक्षा को पढ़ेंगे। अगर आप हमारे नए पाठक हैं तो कृपया चैनल से जुड़े और अपने मित्रों तक इस चैनल को जोड़े। उत्तर प्रदेश विशेष की एक बुक आई है Elwin Classes के नाम से, आपको मार्केट में मिलती है। अगर आपको किताब चाहिए, उसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे नंबर seven zero eight one seven eight eight three eight eight पर आप अपना नाम मैसेज करके आपकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। पुनः नई कक्षा के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।